एक नए ब्लॉग के साथ इस चैनल पर आप सभी का स्वागत है। भीम सरोवर के तट से मैं इस ब्लॉग की शुरुआत कर रहा हूँ। मौसम यहाँ का अभी थोड़ा सा ठीक ठाक ही है, अभी कोई ज़्यादा गर्मी नहीं पड़े, गर्मी है एकदम से ठंडक पड़नी शुरू नहीं हुई है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर सीजन अभी हल्का फुल्का ही चल रहा है। अभी मैं सरोवर के ठीक तट पर हूँ, जहाँ पर मुख्य डैम है, भीमेश्वर मंदिर इसके सामने पड़ता है। ये बारिश नहीं हुई तो इस साल यहाँ पर थोड़ा ठंडा कम है, एकदम ऊंचाई वाले क्षेत्र में जैसा कि आप देख पा रहे हैं धूप खिली हुई है।
तो इस तरीके से जैसा कि आप देख पा रहे हैं, अभी मैं तालाब के किनारे चलता आ रहा हूँ। तो यहाँ पर दो डक्स हैं, डक्स का जोड़ा है जो ब्लैक कलर की है और एक दूसरे के साथ खेल रहे हैं पानी के अंदर से, शायद अपने लिए ईडेबल आइटम ढूंढ रहे हैं। यह सरोवर के ही तट पर एक इस तरह का सोलर पैनल है जिसके ऊपर मुझे याद आया पहले टीवी के एंटीना होते थे तो इसी तरह के होते थे। I think ये सोलर पैनल है और इसमें एरियल जैसा लगा हुआ है। और इस तरह से मौसम एकदम साफ है, पेड़ों के पत्ते हालांकि गिर चुके हैं लेकिन फिर भी अपेक्षा इस बार गर्मी इतनी ज़्यादा ठंडक नहीं है। हाँ, अगर दिन छिपा के बाद सूर्यास्त के बाद ठंडा एकदम से बढ़ जाता है पहाड़ों में, लेकिन इस टाइम में जब मैदान में यहाँ पर कोहरे का प्रकोप रहता है तो पहाड़ एकदम स्वच्छ रहते हैं और अच्छी धूप खिली रहती है दिन भर, और आप यहाँ पर आकर दिन भर धूप का आनंद ले सकते हैं। साथ में यहाँ पर हालांकि यह कोई टूरिस्ट सीजन तो नहीं है लेकिन फिर भी एक आध नावें चल रही हैं। और ये दो तरह की इसमें डक्स आपको मिलेंगे, एक ब्लैक कलर के, एक एकदम से वाइट कलर के। ये ब्लैक कलर की डक्स जैसा कि आप देख पा रहे हैं मुख्य सरोवर के बीच में एक टापू बना है जिसमें एक्वेरियम कैफ़े है, उसकी तरफ जा रही है। इस तरह से यहाँ पर आप लोग नौकायन का भी आनंद ले सकते हो। यह डैम है जहाँ से पानी की निकासी सिंचाई और अन्य पेयजल संबंधी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए होती है। इस तरह से अब ज़्यादातर जो है नावें प्लास्टिक के ही रूप में आती कि प्लास्टिक की नावें ज़्यादा चलती हैं, लकड़ी की भी होती है लेकिन लकड़ी में थोड़ा मेंटेनेंस ज़्यादा पड़ता है और हर साल पेंट वगैरह कराना पड़ता है, तो प्लास्टिक की नावें ही ज़्यादा लंबी आयु वाली होती हैं और इनको ऑपरेट करना थोड़ा आसान भी होता है। पतवार वाली नाव के लिए विशेष ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है, हालांकि पैडल वाली बोट में भी ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है, लेकिन कोई भी व्यक्ति इनको चला देता है। लेकिन पतवार वाली नाव के लिए आपको विशेष ऑपरेटर ही उसको ऑपरेट करता है। इस तरह से बतखों का झुंड है और साथ में लोग नौकायन करते हुए जा रहे हैं टापू की तरफ। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मैं एक बार भी गया था जिसका मैंने प्रॉपर ब्लॉग डाला हुआ है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन पर उपलब्ध है। अगर आप जानना चाहते हैं कि इसे बीच में क्या है, कैसी व्यवस्थाएं हैं और बीच में से तालाब का व्यू किस तरह से दिखाई देता है, तो आप उस मेन चैनल पर जा सकते हैं। Dear viewer, as I am showing to this is a full view of lakes in this season. जाड़ों के मौसम में ये बीचों बीच में है इस तरह से।
दोस्तों इसी के साथ आज का यह व्लॉग मैं यहीं पर समाप्त करता हूं। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। अगर
वीडियो आज के आपके सुझाव से हमें वीडियोस को और बेहतर बनाने में मदद मिलती है। मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए good bye and have a nice day.